दोफ्तों अभी अभी बिहार DL8 का एंसर की जारी कर दिया है इससे आप कैसे चेक कर सकते हैं साथे साथ अगर आपको किसी भी परकार की अबजेक्शन करनी है तो इससे आप कैसे कर सकते हैं जिसकी पूरी जयनकारी इस वीडियो में बताई जाएगी और यहां पर सभी कनेड को एक बार जरूर मिलान करना है यह एंसर की के बाद ही आपका जो है फाइनल रिजल्ट जारी होगी इससे चेक करने के लिए आपको सबसे पहले अपने मुवाइल यह लैप्टोप में गूगल उपन करना होगा गूगल में टाइप करना होगा ऑनलाइन अपडेट स्टीम जैसे ही आप इतना लिखते हैं आपके सामने फर्स्ट वेब साइट मिलेगा ओनलाइन अपडेट स्टीम टॉटिन का जिसको ओपन करना है और नीचे लेटेस्ट अपडेट में या नीचे जवाप आएंगे रिजल्ट वाले सेक्शन में भी आपको मिलेगा विहार डियले इंटरांस एक्जाम एंसर के जिसके सामने आपको क्लिक करना है जहाँ पर पूरी जैनकारी आपको यहाँ पर बताईगे है एंसर की के रिगार्डिंग जिससे आप समझ सकते हैं और नीचे आएंगे इंपोर्टेंट लिंक वाले सेक्शन में डैरेक्ट आपको लिंक मिलता एंसर की डाउनलोड करने का जिसके सामने आपको क्लिक करना है यहाँ पर कुछ जैनकारी आपको फिल करनी होगी इससे डाउनलोड करने के लिए जो आपकी अप्लिकेशन नंबर होगी साथे साथ आपका डेट वर्थ जो होगा वो पासवर्ट के रूप में डालना होगा औ अगर आपका डेटो बर्थ 1 माई 2000 है तो आपको लिखना है 01-05-2000 इस परकार जो है आपको लिखना है अगर आपका डेटो बर्थ ऐसा है तो यहाँ पर अपनी जैनकारी को फिल करते हैं फिर लोग इन बाले विकल पर किलिक करते हैं लोग इन करने के बाद एक option यहाँ पर देखेंगे response इट मिलता है जिसके नीचे एक option view का मिलता है जिस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर थोड़ा सब को वेट करना होगा क्योंकि आपका जो response इट है वो डाउनलोड होता है डाउनलोड होने के बाद यहाँ से आप इसको और इसका देखिए right question id कौन सा है यहाँ पर आपको बताएगे कि यह 5004 है मतलब कि आपका question number इनका जो C है जैसे question id 5 का right answer आपका हो जाएगा C number जो कि question id के अनुसार मिलान कर सकते है अगर आपने incarnated ने B मारा है तो इसका मतलब यह wrong answer है इसे परकार फिर अगला परसन आप देखेंगे question number 2 का id जो है 20 है और इसका जो right answer आपको बताएगा है कि आपका जो है last में 04 है तो इसमें देख लिजे last में 04 कौन सा है यह last बाला मतलब D है यह D right in का answer है आप कौन से मारे हैं वो देख पाएगे तो इस परकार इसमें मिलान कर सकते हैं आपके कितने सही हो रहा है कितने गलत हो रहा है इसी अनुसार आपका result जो है जारी होगी उसमें जनकारी मिलेगी अगर आपको किसी भी question पर doubt है कि नहीं इसका जो right answer हमने सही मारा है और इनके द्वारा गलत दिया गया तो ऐसे इस्तिति में आप objection कर सकते हैं objection के लिए यहाँ पर एक option मिलता है objection का जिसके सामने आपको click करना है और यहाँ पर दो detail आप से पूछी जाती है objection करने के लिए पहला जो detail है आपको बताना होगा question ID कौन सा जैसे एक नमबर प्रसन का हमने question ID दिखा है तो वो 5 है और इसमें अकर आपको objection करना तो क्या लगता है question गलत था या हो सकता है कि प्रसन सही था उनका यह जो answer है वही गलत दिया गया तो आप अपने अनुसार अपने भासा में जो भी आपको लगता है उसको आप चुनेंगे और आपके अनुसार कौन सही लगता है रिमार्ग में आप वहाँ पर बता सकते है और यहां से नीचे देखेंगे option मिलता है submit का submit पर क्लिक करेंगे आपका जो objection है यह हो जाएगा तो इस परकार आपको मिलान करना है कोई गलत लगता है तो इसके लिए आप objection कर सकते हैं तो जाएगे फटाफट मिलान करिए इस वीडियो को share कर दीजे उन बच्चों तक जिन्होंने अपना इंट्रांस दिया है और इंतजार कर रहे थे इंसर की का और चेक कर पाएंगे जल्दी आपका रिजल्ट जारी होगी जिसकी भी जनकारी आपको मिल जाएगी हमारे ओफेसल वेबसाइट और उनलाइन अपडेट hdm.in से जहां साब रिजल्ट वाले सक्षन में आकर अपना जो रिजल्ट है जो चेक कर सकते हैं जल्दी आपडेट करती जागे आप लोग टेली राम से जूट जाए जहां पर आपको सारी आपडेट आपडेट करती जागे धन्यवाद